कहानी सुरू होती है और हम एक जंगल को देखते हैं एक भालू रात के अंधेरे को चीरता हुआ अपनी गुफा की ओर चला जा रहा था अचानक भालू को आस-पास किसी के होने का एसास होता है भालू रुक कर इधर उधर देखने लगा अचानक भालू के पिछे वाले प्रूंध रहा था अचानक उसके सामने डौक आकर रोने लगा भालू ने डौक को भी मार दिया जंगल के उपर से भजरंबली जा रहे थे जब उनकी नजर भालू पर पड़ी तो वो उसके सामने आये बजरंगबली को देखकर भालू के अंदर का सैतान दर से कामपने लगा जैसे ही बजरंगबली जैश्री राम बोले सैतान भालू के अंदर से निकल कर भाग गया और भालू ठीक हो गया